Hello everyone, welcome back to Parcham history to the point series में आज हम बात करने वाले हैं magadh empire के बारे में। इसके पहले हमने देखा किस तरीके से जन जनपद में कन्वर्ट, कन्वर्ट हुए और जनपद जो है वो महाजनपद में कन्वर्ट हो गए। 16 महाजनपद थे और धीरे-धीरे magadh empire या मगध महाजनपद की पावर इंक्रीज होने लगी और इसने धीरे-धीरे बाकी सारे महाजनपद को एनेक्स कर लिया, उन पे हमला कर लिया या फिर उनके साथ कोई संधियाँ मतलब ट्रिटी साइन कर ली। और लास्टली केवल 4 महाजनपद बनते हैं और उसके बाद ये लोग ही रूल करते हैं। तो क्या रीज़न थे राइजिंग ऑफ magadh empire, पहले हम इनके रीज़न को समझेंगे और कौन-कौन सी डायनेस्टी ने रूल किया है मगध पे, हम उन डायनेस्टीज के ऊपर चर्चा करने वाले हैं। तो काफ़ी इंटरेस्टिंग सेशन होने वाला है, वीडियो को लास्ट तक देखना है। आपको कई सारे PYQs भी मिलेंगे जो प्रीवियस ईयर एग्जाम में पूछे गए हैं। अब आप खुद से भी नोट्स बना सकते हैं। इसके अलावा अगर आप पीडीएफ लेना चाहते हैं तो हमारी वेबसाइट पे आपको पीडीएफ मिल जाएगी। ये ancient history की सीरीज चल रही है। इसके पहले हमने मीडिवल हिस्ट्री और मॉडर्न हिस्ट्री को भी टू द पॉइंट कवर किया है। अगर वो सारे वीडियो आपने नहीं देखे हैं तो सेपरेट प्लेलिस्ट बनाई गई है, आप वहाँ पे जाके वो वीडियो देख सकते हैं। अगर आप लोग ने इस पूरी सीरीज को अटेंड कर लिया विद PYQs तो आपको किसी और बुक से पढ़ने की जरूरत नहीं पड़ेगी। आप कोई भी वनडे एग्जाम दे रहे हो तो सारा सिलेबस यहाँ से कवर हो रहा है। सो स्टार्ट कर लेते हैं rise of magadh empire. तो यहाँ पर जैसा कि मैंने बताया इनिशियली 16 महाजनपद थे और उन 16 महाजनपद में जो स्ट्रॉन्गर थे, ऑब्वियस सी बात है जो स्ट्रॉन्ग होता है, जिसका एडमिनिस्ट्रेशन स्ट्रॉन्ग है, जिसके पास पैसा है, पावर है, आर्मी है, ट्रूप्स है, तो वो दूसरे महाजनपद को एनेक्स कर लेगा। तो इसके बाद क्या हुआ है, सिक्स सेंचुरी तक आपको केवल 4 मेजर किंगडम ही देखने को मिलेंगे जिन्होंने सर्वाइव किया। वो कौन-कौन से थे? अवंती, वत्स, कौशला एंड मगध। ये 4 ही केवल किंगडम आपको देखने को मिलते हैं। इनमें से सबसे पावरफुल रहता है मगध। तो मगध जो कि प्रेजेंट डे बिहार में आपको देखने को मिलेगा, ये सबसे ज़्यादा पावरफुल क्यों होता है, क्या रीज़न होता है, आइए हम उस रीज़न को पहले समझ लेते हैं। ठीक है, तो यहाँ पे सबसे बड़ा रीज़न होता है फर्टाइल लैंड। उस समय ऐसा तो कुछ नहीं था कि हमें रॉकेट साइंस इंजीनियरिंग करनी है, नहीं। मेन इनका पेशा क्या था? एग्रीकल्चर, फार्मिंग। जिसके पास ज़्यादा क्रॉप होगी, सरप्लस अमाउंट ऑफ क्रॉप होगी, तो वो दूसरे राज्यों को, अ, क्रॉप भी दे सकता है और अपनी जनता का भी पेट पाल सकता है। तो आप ये बिहार का जो ये पूरा एरिया देख रहे हैं, जहाँ पर आपको magadh empire देखने को मिलेगा, वो दोआब रीजन है। दोआब रीजन में फर्टाइल लैंड होती है और फर्टाइल लैंड होने के कारण यहाँ पे ज़्यादा कल्टीवेशन होता था, हमेशा सरप्लस अमाउंट ऑफ, अ, फूड यहाँ पर अवेलेबल रहता था। जब खेती ज़्यादा होती है, प्रोडक्शन अच्छा है, तो जो फार्मर्स थे उन पे काफ़ी हाई टैक्सेस भी इम्पोज किए जाते थे, जिससे इनका फाइनेंस डिपार्टमेंट या राजकोष काफ़ी अच्छा था। जिसके पास पैसा ज़्यादा है तो वो अपनी आर्मी को भी रख सकता है, नए नए वेपन्स को खरीद सकता है, बना सकता है। तो एक रीज़न ये था फर्टाइल लैंड होने का, magadh empire का पावरफुल होना। दूसरा है आयरन ओर। तो जो राजगीर है, तो राजगीर में आयरन ओर, उनकी हि-, हिल्स में जो है वो आयरन ओर मिला था। आयरन की मदद से इन्होंने कल्टीवेशन करने के लिए नए नए औजार बनाए, टूल्स बनाए और नई नई तलवार, नए नए वेपन्स को भी तैयार किया। इसके अलावा अगर आप देखेंगे तो गया का जो रीजन है, तो गया के रीजन में इन्हें कॉपर एंड आयरन डिपॉजिट मिले थे। इनका मदद भी इन्होंने, इसका उपयोग भी इन्होंने यूटेंसिल एंड वॉर वेपन बनाने के लिए किया। इसके अलावा सबसे इम्पॉर्टेंट होता था अगर कोई भी महाजनपद है तो उसको अपनी कैपिटल को प्रोटेक्ट करना है। और magadh empire की जो, मगध किंगडम की जो कैपिटल थी वो राजगृह थी। राजगृह जो थी वो पांच बड़े माउंटेन्स के बीच में, पांच पहाड़ियों के बीच में थी और ये पहाड़ियां ही थी पांचों की पांचों जो इस कैपिटल को प्रोटेक्ट करती थी। तो इनकी जो कैपिटल थी वो काफ़ी प्रोटेक्टेड थी, तो कभी कोई इसको एनेक्स नहीं कर पाया, कोई इस पे हमला नहीं कर पाया। तो ये कुछ रीजंस थे जिसके कारण magadh empire काफ़ी पावरफुल था। जब हम बात करते हैं तो स-, पावरफुल कहाँ से होना शुरू हुआ, क्योंकि अगर हम बात करें कि magadh empire की नींव किसने रखी तो आंसर हो जाता है यहाँ पे सबसे पहले बृहद्रथ डायनेस्टी थी। इनके ही बेटे आपने जरासंध के बारे में सुना होगा, जिनका उल्लेख आपको, जिनका जिक्र आपको महाभारत में देखने को मिलता है। इसके बाद आपको प्रद्योत डायनेस्टी देखने को मिलती है। लेकिन जहां से एक्चुअली नींव रखी है, जहां से स्टार्ट हुआ है पावर, जहां से एक्सपांशन शुरू हुआ है magadh empire, जहां से पावरफुल हुआ है, वो है हर्यक डायनेस्टी। तो इसलिए हम ओरिजिनल जब बात करते हैं कि magadh empire में कौन सी डायनेस्टीज हैं, तो हम शुरुआत कहाँ से करते हैं, हर्यक से करते हैं। ठीक है, तो हर्यक, शिशुनाग, नंद एंड मौर्य। ठीक है, मौर्य के समय आप देखेंगे पूरे नॉर्थ इंडिया तक, आपका पाकिस्तान, अफगानिस्तान तक और यहाँ पर मैसूर तक, ये पूरा का पूरा टेरिटरी जो था वो मौर्यन के कंट्रोल में था। तो सबसे ज़्यादा अगर आप देखेंगे एक्सपांशन अपने पीक पे अगर देखेंगे magadh empire कब था, मौर्यंस के समय था। तो आज हम मौर्यंस को डिस्कस नहीं करेंगे क्योंकि मौर्यंस में मुझे आपको अशोक के बारे में बताना, और अशोक के बारे में जब हम बातें करते हैं ना तो सम्राट अशोक की काफ़ी सारी चीज़ें हैं, हमको उनके, अ, पिलर्स के बारे में, रॉक एडिक्ट्स के बारे में और स्तूपास के बारे में पढ़ना होता है, तो काफ़ी लेंथी सेशन हो जाता है, तो वो उसको हम सेकेंड पार्ट में डिस्कस करेंगे। आज मैं आपको हर्यक, शिशुनाग और नंद के बारे में बताऊंगी। इन लोगों के डायनेस्टी के रूलर्स कौन थे, उनके क्या नाम थे और क्या कंट्रीब्यूशन इनका रहा है। ओके है, सो हमको पढ़ना क्या क्या है तो देखेंगे आप हर्यक डायनेस्टी में इसकी नींव रखी थी, इसका फाउंडेशन स्टोन रखा था बिंबिसार। अब यहाँ पे बहुत सा बच्चा कंफ्यूज होता है बिंबिसार एंड बिंदुसार। तो बिंबिसार अलग व्यक्ति हैं और बिंदुसार चंद्रगुप्त मौर्य के जो बेटे हैं ना, अशोक के पिता, अशोक के फादर, वो बिंदुसार हैं। तो जब हम मौर्यंस के बारे में बात करेंगे तब आपको बिंदुसार मिलेंगे, बिंदु।
ठीक है, यहाँ पे बिंबिसार है, तो बीबी, बीबी, ओके, तो बीबी कहाँ है? हर्यक डायनेस्टी में। ठीक है, तो बिंदुसार, सॉरी बिंबिसार आपको हर्यक में मिलेंगे। तो हर्यक डायनेस्टी की नींव रखी थी बिंबिसार ने। बिंबिसार के बेटे थे अजातशत्रु। अजातशत्रु ने मार दिया था बिंबिसार को। रीजन ये था कि 52 इयर्स के हो गए थे यार, मतलब 52 इयर्स से ये रूल कर रहे थे और जिंदा होते तो और रूल करते। तो यहाँ पे अजातशत्रु को गद्दी में बैठना था, तो उसने बोला यार पापा जब तक जिंदा है मैं कैसे गद्दी में बैठूं, तो उसने अपने फादर को मार दिया। तो अजातशत्रु बिंबिसार के बाद बनता है राजा अजातशत्रु, और अजातशत्रु का बेटा होता है उदयन। और उदयन क्या करता है, अपने पिता से ही तो सीखेगा। उदयन ने किससे सीखा? अजातशत्रु से सीखा कि इसने अपने पापा को मार दिया था, मैं भी अपने पापा को मार देता हूँ। तो उदयन ने भी अपने फादर अजातशत्रु को मार दिया। तो इसलिए इस पूरे वंश को हम पितृहंतक भी कहते हैं, मतलब जो अपने फादर की डेथ कर दे, मार दे। तो बिंबिसार, अजातशत्रु, उदयन और फिर नागदशक, ये आपको पूरे राजा मिलेंगे हर्यक डायनेस्टी में। हर्यक के बाद आती शिशुनाग। शिशुनाग डायनेस्टी की शुरुआत की थी शिशुनाग ने, और जो लास्ट राजा आपको देखना है वो कालाशोक देखना है। इसके बाद आते हैं नंद। तो नंद में आपको महापद्मनंद और धनानंद के बारे में बात करनी है, और धनानंद को ही हराया था, डिफीट किया था और गद्दी से हटाया था चंद्रगुप्त मौर्य ने with the help of Chanakya. और फिर मौर्य डायनेस्टी आई थी। मौर्य में आपको चंद्रगुप्त मौर्य, बिंदुसार, अशोक के बारे में बात करनी है, और लास्ट जो रूलर है वो बृहद्रथ है। ठीक है, तो ये कुछ इंपॉर्टेंट राजा हैं, इनके बारे में हमें बात करनी है। तो बेसिकली बिंबिसार, अजातशत्रु, शिशुनाग, कालाशोक, महापद्मनंद, धनानंद, चंद्रगुप्त मौर्य, बिंदुसार और अशोक, इनके बारे में बात करनी है। जो नीचे वाले हैं ना, ये नीचे वाले मतलब बृहद्रथ और नागदशक, बस आपको इतना याद रखना है कि लास्ट थे, इनके बारे में ज्यादा कुछ हमें पढ़ना नहीं है। तो I think आपको टाइमलाइन समझ में आई होगी, रूपरेखा समझ में आई होगी कि क्या-क्या हमें पढ़ना है और कैसे पढ़ना है। तो आज हम इन तीनों के बारे में बात कर लेते हैं। अपकमिंग सेशन में हम मौर्यन के बारे में बात कर लेंगे। डन, स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले हर्यक वंश फाइव फोर्टी फोर बीसी से फोर ट्वेल्व बीसी तक आपको हर्यक डायनेस्टी देखने को मिलती है। ठीक है, और इनकी जो कैपिटल थी वो राजगृह थी, जो प्रेजेंट डे में पटना है, और ये पावरफुल डायनेस्टी थी जिसने magadh empire की नींव रखी थी, फाउंडेशन स्टोन रखा था। पहले जो रूलर थे वो बिंबिसार थे, और बिंबिसार के ही कंटेम्पररी बुद्ध एंड महावीर थे। मतलब ऐसा बोला जाता है कि इनके समय, और ये दूर के रिश्तेदार भी थे, भगवान महावीर के दूर के रिश्तेदार भी बिंबिसार थे। अभी हम इनके बारे में बात कर लेंगे जब हम जैन और बुद्ध के बारे में बात करेंगे, जैनिज्म और बुद्धिज्म के बारे में, तब हम और बातें करेंगे। तो भगवान बुद्ध और भगवान महावीर के कंटेम्पररी जो थे वो बिंबिसार थे। इनके समय ही ये लोग एग्जिस्ट करते थे और अपने, अ, ज्ञान को स्प्रेड करने का काम कर रहे थे। ये पहला राजा था जिसने matrimonial अलायंस बनाई, मतलब अलग-अलग राजाओं से उसने सोचा यार युद्ध कब तक करेंगे, लड़ाई कब तक करेंगे, शादी कर लेते हैं तो रिश्तेदारी हो जाएगी, मैं उनका दामाद बन जाऊंगा तो फिर मुझ पे थोड़े ना अटैक करेंगे, सिंपल सी बात है।
तो ये पहला राजा है जिसने दूसरे राजाओं की बेटियों के साथ या दूसरे राजाओं के साथ जो है वो matrimonial अलायंस बनाए थे। इसने सबसे पहले शादी की थी कौशला देवी से, जो कौशला की रानी थी, मतलब प्रसेनजीत की सिस्टर थी, ठीक है। और प्रसेनजीत ने फिर जो काशी था वो इन्हें डाउरी मतलब दहेज में दिया था। सेकंड है लिच्छवी प्रिंसेस चेलना। तो लिच्छवी प्रिंसेस चेलना के साथ बिंबिसार ने शादी की थी। और खेमा जो कि मदरा क्लेन ऑफ पंजाब की रानी थी, तो इन तीनों लोगों से इस, इसने शादी की थी। इसके अलावा जब चंद्रप्रद्योत महासेन जो कि उज्जैन के किंग थे वो बीमार हो गए थे, उनको जॉइंडिस मतलब पीलिया हो गया था, तो बिंबिसार के दरबार में एक इसका वैद्य था जिनका नाम था जीवक। तो जीवक को यहाँ पे चंद्रप्रद्योत के पास बिंबिसार ने ही भेजा था, मतलब इसने फ्रेंडशिप अलायंस भी बनाई थी। नेक्स्ट बात करते हैं अंग। अंग की कैपिटल चंपा। तो चंपा एक बहुत इंपॉर्टेंट ट्रेडिंग सेंटर था, तो इसने अपने नेबर चंप अंग को जो है वो एनेक्स किया था। और मैंने आपको पहले भी बताया कि मगध और अंग के बीच में जो बाउंड्री थी वो चंपा रिवर थी, राइट। तो अंग को एनेक्स करके मगध में मिलाने का काम जो है वो बिंबिसार ने ही किया था। इसकी जो कैपिटल थी वो गृह राजा या फिर राजगृह थी। राजगृह जो थी वो पांच पहाड़ियों से घिरी घिरी हुई थी, ठीक है। और इसने ये पहला ऐसा राजा है अभी तक महाजनपद के बाद अगर आप देखेंगे magadh empire में, तो इसने अपनी स्टैंडिंग आर्मी रखी थी। इसके पहले क्या होता था, इसके पहले जब युद्ध का कंडीशन है, वॉर की कंडीशन है, तब आर्मी को हायर किया जाता था, उसके बाद हटा दिया जाता था। लेकिन ये पहला राजा था जिसने स्टैंडिंग आर्मी रखी थी और इसको लोग या इसने अपना एक टाइटल भी रखा था जिसका नाम है सेनिया या श्रेनिया। इस टाइटल से भी बिंबिसार को जाना जाता था, ठीक है। बिंबिसार के बाद अगला जो राजा आता है अजातशत्रु। अजातशत्रु जो है वो बहुत ही एम्बिशियस राजा होता है और वो चाहता है कि बहुत बड़ा magadh empire हो। तो एक्सपांशन की जो एक्चुअल पॉलिसी अपनाई है अलग-अलग वेपन्स के साथ, वो अजातशत्रु ने अपनाई है। अब बिंबिसार की वाइफ थी ना चेलना, लिच्छवी प्रिंसेस, तो बिल्कुल अजातशत्रु जो था वो चेलना का ही बेटा था, ठीक है, चेलना का ही बेटा था। इस अब इसने क्या किया अजातशत्रु ने, इसको गद्दी में बैठना था तो इसने अपने फादर को मार दिया और खुद राजा बन गया। अब बिंबिसार की एक और वाइफ है कौशला देवी, जो कि सिस्टर है प्रसेनजीत की। ये बात प्रसेनजीत को अच्छी नहीं लगी कि यार मेरी बहन के हस्बैंड को तुमने मार दिया और गद्दी में बैठ गए, तो इसने जो काशी डाउरी में दिया था वो वापस ले लिया। तो ये एक रीजन बनता है जिसके कारण अजातशत्रु और प्रसेनजीत की लड़ाई होती है और फिर फाइनली काशी का पूरा एरिया एनेक्स करने का काम अजातशत्रु करता है, ठीक है। अब यहाँ पे इस बात को क्लियर नहीं है, कुछ लोगों का कहना है कि ये जैनिज्म को फॉलो करता था, कुछ लोगों का बुद्धिस्ट को फॉलो करता था, है ना, अलग-अलग कहानियां यहाँ पे चलती हैं। लेकिन जो फर्स्ट बुद्धिस्ट काउंसिल हुई थी वो राजगृही में हुई थी और इसके समय ही हुई थी after the death of Buddha 483 BC में। पहली जो बुद्धिस्ट काउंसिल होती है वो राजगृही में होती है और वो अजातशत्रु के समय ही होती है।
इसकी बहुत ही एक्सपांशनिस्ट पॉलिसी थी और इसने अलग-अलग वेपन्स या औजारों का उपयोग, बड़ी-बड़ी मशीनों का उपयोग किया था इन बैटल्स को जीतने के लिए, स्पेशली कौशला एंड वैशाली को जीतने के लिए। इसके पास एक चैरियट था, एक रथ था, वो आप लोगों ने बाहुबली देखी है ना, भल्लाल देव के पास एक रथ होता है जिसमें आगे इस तरीके से बहुत तलवारें लगी होती है और वो गोल गोल घूमता है, मास किलिंग करने के लिए यूज होता है। तो ये औजार यूज कौन कर रहा है? अजातशत्रु। इसके बाद इसके पास एक और था, ये है महाशिला कंटक। तो महाशिला कंटक इसकी मदद से बड़े-बड़े स्टोन को, रॉक्स को फेंकता था मास किलिंग करने के लिए। तो ये कुछ औजार जो है, एक है आपका रथमूसला जो कि ये औजार है, और ये है महाशिला कंटका। इन दोनों औजारों का, मशीनों का यूज अजातशत्रु ने अपने वॉर में किया है। ठीक है, नेक्स्ट बात करते हैं, अजातशत्रु ने वैशाली के अगेंस्ट वॉर की थी और इसकी माता जो थी वो लक्ष्मी प्रिंसेस ही थी। नेक्स्ट बात करते हैं, इसने एक काम किया था, इसने राजगृह में एक फोर्ट बनाया था जिसका नाम है जलदुर्ग। जलदुर्ग, जलदुर्ग एक फोर्ट बनाया था, फोर्ट बनाया था गंगा रिवर के बैंक पे, गंगा नदी के किनारे। नेक्स्ट आता है उदयन। उदयन का समय है 460 से 444 बीसी तक। उदयन क्या करता है, अपने फादर अजातशत्रु को मारता है और खुद गद्दी पे बैठ जाता है। ठीक है, इसने एक अपनी नई कैपिटल बनाई, इसने राजगृह से कैपिटल शिफ्ट कर ली थी कहाँ पर, पाटलिपुत्र। और पाटलिपुत्र जो था वो गंगा और सोन रिवर पर आपको देखने को मिलेगा। ठीक है, हर्यक डायनेस्टी को हम जो है वो पेरिसाइट या फिर आप कह सकते हैं पितृहंतक के नाम से भी जानते हैं। इसके बाद कई सारे और रूलर्स हुए थे, लेकिन कोई भी सक्सेसफुल नहीं था, कोई भी इतना पावरफुल नहीं था। ठीक है, और फिर नागदशक जो है वो लास्ट रूलर होता है हर्यक डायनेस्टी का। ओके, अब जैसे कि अजातशत्रु ने कई सारे चैत्र और विहार, विहार भी बनाए थे, और यहाँ पे जो श्रीलंकन राइटर है, पाली भाषा में जो एक टेक्स्ट लिखा है महाभामसा, उसमें ये बात मिलती है कि शायद ये बुद्धिज्म की तरफ ज़्यादा अट्रैक्टेड थे, लेकिन कहीं भी सही डेटा नहीं मिलता कि जैन धर्म को फॉलो करते थे या बुद्ध धर्म को फॉलो करते थे अजातशत्रु। तो नागदशक लास्ट रूलर हुए हर्यक डायनेस्टी के, और हर्यक के बाद आती है शिशुनाग वंश। तो शिशुनाग वंश जो है वो 412 से 344 बीसी तक रूल करते हैं। दो ही इंपॉर्टेंट राजा हैं, शिशुनाग और कालाशोक। ठीक है, ये जो कालाशोक है इनके समय सेकेंड नंबर की बुद्धिस्ट काउंसिल होती है 383 बीसी में। पहली अजातशत्रु के समय हुई और सेकंड बुद्धिस्ट काउंसिल जो है वो कालाशोक के समय होती है। ठीक है, आइए हम इनके बारे में बात करते हैं। सबसे पहली बात है, यहाँ पे श्रीलंकन क्रोनिक्स के अकॉर्डिंग हमें पता चलता है कि जो शिशुनाग वंश का राजा है ना, वो अमात्य था नागदशक का, मतलब मिनिस्टर था शिशुनाग नागदशक का, और उसके बाद ये नाग डायनेस्टी की शुरुआत करता है। ठीक है, क्योंकि यहाँ पे नागदशक से लोग खुश नहीं थे तो उसके बाद उसका मिनिस्टर शिशुनाग इलेक्ट हुआ था।
इसने काशी में विजय हासिल की थी। इसने प्रायोता डायनेस्टी को डिस्ट्रॉय करने का काम किया था, ठीक है, और इसने अपनी कैपिटल वैशाली को शिफ्ट किया, वैशाली शिफ्ट की। तो पाटलिपुत्र से कैपिटल कहाँ शिफ्ट हो गई है अब? वैशाली शिफ्ट हो गई है। तो कालाशोक के समय जो सेकेंड नंबर की बुद्धिस्ट काउंसिल होती है वो वैशाली में ही होती है, ठीक है। इसने वापस से वैशाली से कैपिटल को पाटलिपुत्र शिफ्ट कर दिया। तो पहले राजगृह थी, राजगृह से पाटलिपुत्र, पाटलिपुत्र से वैशाली और वैशाली से वापस से पाटलिपुत्र कैपिटल कालाशोक के समय हो गई थी। इसको मार दिया था महापद्मनंद ने और फाउंडर बन गया था वो नंद डायनेस्टी का। तो कालाशोक को मार दिया था महापद्मनंद ने। कालाशोक का पास एक टाइटल था, इसको लोग काकवर्ण के नाम से भी जानते हैं। तो काकवर्ण टाइटल किसका है? कालाशोक का है। इसके बाद आती है नंद डायनेस्टी। तो नंद की जो समय है वो 344 से लेकर 323 बीसी का है और ये पहली नॉन क्षत्रिय डायनेस्टी है, क्योंकि अ, इसने क्या किया था ना, इसने बाकी जो क्षत्रिय राजा थे उन सबको मारने का काम किया था और खुद एक शूद्र कैटेगरी से शायद बिलोंग करता था, जैसे कि टेक्स्ट में हमको मिलता है, अभी हम देखते हैं। तो ये पहली नॉन क्षत्रिय डायनेस्टी आपको देखने को मिलेगी which is a Nanda dynasty, और इसकी जो फाउंडर है, फर्स्ट रूलर है, वो महापद्मनंद है, ठीक है। He is also called the first historical emperor of India, जबकि चंद्रगुप्त मौर्य को फर्स्ट एम्परर ऑफ इंडिया कहते हैं, ठीक है। इसने मर्डर किया था कालाशोक का और नंद डायनेस्टी की नींव रखी थी। His origin was not clear, इसका ओरिजिन क्या है वो कभी क्लियर नहीं है। According to the Purana he was the last, last king from the Shudra women, जो था वो लास्ट शिशु, uh, शिशुनाग किंग था फ्रॉम द शूद्र वुमेन। और जैन टेक्स्ट से और ग्रीक टेक्स्ट से हमको मिलता है कि ये एक बार्बर का बेटा था, ठीक है। इसने लगभग 28 इयर्स तक, अ, रूल किया और जितने भी क्षत्रिय रूलर थे उस समय के सबको मार दिया, इसलिए इसको सर्व क्षत्रिय हंता के नाम से या फिर डिस्ट्रॉयर ऑफ ऑल क्षत्रिय के नाम से ना जानते हैं। और इसने एक रथ टाइटल लिया था, मतलब मैं ही राजा हूँ और मेरी ही छत्र सा-, छाया में पूरा magadh empire चलेगा, तो एक रथ जो है वो भी महापद्मनंद का टाइटल था, ठीक है। और Ugrasen, one who led, uh, who had huge army, जिसके पास बहुत बड़ी आर्मी है उसको उग्रसेन कहा जाता है, तो उग्रसेना भी महापद्मनंद का नाम था, ठीक है। इसने कई सारे, अ, you know kingdom पे अटैक किया, इसने कलिंग को मगध का हिस्सा बनाया था, ठीक है। और उग्रसेन, अ, जो है वो पाली टेक्स्ट में आपको मिलता है कि इसके पास एक बहुत बड़ी लार्ज और पावरफुल आर्मी थी, जिसमें लगभग 2 lakh infantry, 60,000 cavalries and 6,000 war elephant भी शामिल थे। और इसने काफ़ी ज़्यादा हाई टैक्सेस जो है वो फार्मर्स पे इम्पोज किए थे। नेक्स्ट आता है धनानंद। तो धनानंद जो है वो लास्ट रूलर होता है नंद डायनेस्टी का, और इसके समय ही Alexander Alexander north western India में अटैक करता है और उसके खिलाफ ये कोई आवाज़ नहीं उठाता और डिप्लोमेटिक पॉलिसी ही लेके चलता है, जिससे इसको डर रहता है कि कहीं हमारे एरिया में ना आए तो उसके खिलाफ कोई भी आवाज़ नहीं उठाता है। तो Alexander का जो अटैक है वो धनानंद के समय ही भारत में होता है, नॉर्थ वेस्टर्न इंडिया में। ठीक है, धनानंद जो है इसने एक नई मेजरमेंट यूनिट भी बनाई थी और उसकी मेजरमेंट यूनिट का नाम था नंदो नंदो पकरामनी नंदो पकरामनी, ये इसकी एक मेजरमेंट यूनिट इसने बनाई थी। ठीक है, इसके अलावा आप देखेंगे इसके पास कुछ टाइटल भी थे जो कि आपको ग्रीक टेक्स्ट में देखने को मिलते हैं। क्या है? अग्रमीज एंड जेंथरेम्स, ये जो टाइटल है वो धनानंद के टाइटल आपको देखने को मिलते हैं। ओके, फिर इसके इसने क्या किया था, जो चाणक्य थे इसके मिनिस्टर हुआ करते थे एक समय पे, उनकी इंसल्ट की, उनकी इंसल्ट की तो उसके बाद वो तक्षशिला चले गए और उसके बाद उन्होंने प्रण लिया कि मैं धनानंद को गद्दी से हटाऊंगा। उसके बाद उन्होंने चंद्रगुप्त मौर्य को ट्रेनिंग दी और चंद्रगुप्त मौर्य ने धनानंद से फाइट की, धनानंद को गद्दी से हटाया, चंद्रगुप्त मौर्य गद्दी पे बैठे और मौर्यन मौर्यन डायनेस्टी की शुरुआत की। धनानंद से पब्लिक भी वैसे बहुत नाराज थी क्योंकि बहुत अधिक मात्रा में इसने अपनी जनता पे जो है वो टैक्स लगाए हुए थे। आप देख सकते हैं ये नंद एम्पायर है और उसके समय ही Alexander जो है वो अटैक कर रहा है हमारे नॉर्थ वेस्टर्न इंडिया में। तो यहाँ पे rise of Magadh मैं पहले भी डिस्कस कर चुकी हूँ क्योंकि ये गैंगेटिक वैली में था, तो आपका दोआब रीजन था, रेनफॉल अच्छी होती थी, फर्टाइल सॉइल थी, तो कल्टीवेशन अच्छा होता था। ठीक है, और राजगीर और पाटलिपुत्र दो इंपॉर्टेंट स्ट्रेटेजिक पोजीशंस भी इसके पास थी। इसके पास कॉपर और आयरन के डिपॉजिट्स थे, ट्रेड रूट कंट्रोल करता था ये, एग्रीकल्चर, माइनिंग, बिल्डिंग आर्मी इसके पास थी। ठीक है, इसके कारण भी इसका उदय हुआ, राइज हुआ, इकोनॉमिक फैक्टर्स थे। कल्चर फैक्टर ये थे कि मगध जो था, मगध सोसाइटी जो थी वो अनऑर्थोडॉक्स कैरेक्टर थी, मतलब ऐसा कुछ नहीं कि ब्राह्मणिज्म को फॉलो करना है, सभी अपना धर्म मान सकते थे, मतलब आर्यन और नॉन नॉन आर्यन मिक्स होके यहाँ पे रहते थे। और उस समय जैनिज्म और बुद्धिज्म जो है वो फ्लोरिश हो रहा था, उनकी फिलोसफी पे ये सारी चीज़ें काम कर रही थी। ठीक है, society was not so much dominated by the Brahmans, तो इसलिए भी एक रीज़न था कि इनका कल्चर फैक्टर कुछ इस तरीके था, था। पॉलिटिकल फैक्टर अगर देखते हैं तो मगध के जो रूलर्स थे वो काफ़ी पावरफुल थे, इनके पास स्टैंडिंग आर्मी थी, इनके पास एडवांस वेपन थे और ये पहला राजा है वो हुए हैं magadh empire के जिनके जिन्होंने एलिफेंट्स का यूज़, हाथियों का उपयोग किया था अपने वॉर में, और इनके पास एक गुड एडमिनिस्ट्रेटिव सिस्टम भी था जिसके कारण राइज हुआ magadh empire का। अब क्वेश्चंस कैसे बनते हैं, तो पहला क्वेश्चन है what was the other name of Bimbisara, तो बिंबिसार को हम श्रेणिका के नाम से जानते हैं, तो option one is the right answer.
Who was the last ruler of Shishunaga dynasty? तो शिशुनाग का लास्ट कौन था? तो कालाशोक था। Option one is the right answer. Next है when Alexander invaded India Magadha was being ruled by. तो मगध पे रूल कर रहा था धनानंद, जो कि नंद से बिलोंग करता है, नंदा डायनेस्टी से। तो option C is the right answer. Which ruler murder his father Bimbisara to ascend the throne? तो बिंबिसार का बेटा था अजातशत्रु, जिसने अपने फादर को मार दिया था। Option B is the right answer. Next है जेंट्रेम्स या जेंथरड्रेम्स के नाम से किसे जाना जाता है? तो धनानंद को नाम को जाना जाता है। Which of the following dynasty was the first to rule over Magadha? तो आंसर हो जाएगा Haryanka. Option A is the right answer. ये यूपीएससी का अच्छा क्वेश्चन है। Rajgriha Magadha capital was also known as Girivraja, ठीक है, क्योंकि पांच हिल से घिरा हुआ था। पहला स्टेटमेंट बिल्कुल सही लगता है हमको। नेक्स्ट है Pataliputra Magadha subsequent capital was known as the Jaldurg. बिल्कुल यहाँ पे एक जलदुर्ग भी आपको देखने को मिलेगा। तो दोनों स्टेटमेंट यहाँ पे करेक्ट है। Option C is the right answer. Next है Haryanka ruler Bimbisara was a Buddha contemporary. Buddha के समकालीन आपको बिंबिसार देखने को मिलेगा और इसका, इसको एक और टाइटल से जाना जाता है जिसका नाम है श्रेणिका या सेनिया। तो आंसर हो जाएगा बिल्कुल इसको श्रेनिया या सेनिया के नाम से जाना जाता है। दोनों स्टेटमेंट यहाँ भी करेक्ट हो रहे हैं। नेक्स्ट है consider the following statement. Magadha society unorthodox थी, बिल्कुल यहाँ पे ब्राह्मण्स का इन्फ्लुएंस नहीं था, आर्यन और नॉन आर्यन साथ में मिलकर रहते थे। The rise of Jainism and Buddhism, जो फिलोसफिकल इंटेलेक्चुअल थे वो इनके समय हुआ, बिल्कुल सही बात है, दोनों बातें सही हैं। ऑप्शन सी करेक्ट हो जाएगा। हर एक डायनेस्टी के founder Bimbisara, option B. Second Buddhist council किसके समय हुई? तो पहली अजातशत्रु के समय हुई थी और दूसरे नंबर की कालाशोक के समय हुई थी। नेक्स्ट है which of the following ancient treaty that talk about the overthrowing of Nanda by the Chandragupta Maurya? तो चंद्रगुप्त मौर्य ने धनानंद को हटा के फेंक दिया था और ये बात हमको मुद्रा राक्षस, विशाखदत्त की जो मुद्रा राक्षस है ना, वहां से हमको ये इन्फॉर्मेशन मिलती है। ठीक है, who was the first Indian king started the matrimonial alliance to strength his power? तो आंसर हो जाएगा आपका बिंबिसार। ओके, इसने सबसे पहले अलग-अलग राज्यों की राजकुमारियों से शादियां करने के सिस्टम शुरू किया था। Who among the following ruler patronise the first Buddhist council? तो किसने फर्स्ट बुद्धिस्ट काउंसिल का आयोजित किया था? चार ऑप्शंस आपको दिख रहे हैं, जो सही आंसर होगा वो आप हमें कमेंट में बताइएगा। बाकी सारी बातें अपकमिंग सेशन में करेंगे। आने वाले सेशन में हम बात करेंगे मौर्य किंगडम के बारे में, जहाँ पे हमें चंद्रगुप्त मौर्य एंड बिंदुसार और अशोक के बारे में और अशोक के एडिक्ट्स के बारे में डिस्कशन करना है। ओके, सो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। इस प्रश्न का आंसर आप हमें कमेंट सेक्शन में दे सकते हैं। So take care and bye bye.